तो दोस्तों अगर आपको भी अपने यू WhatsApp को अपडेट करना है तो अपडेट करने का तरीका देख लिजिए step by step मैं सारा कुछ आपको करके दिखा द रहा हूँ यहाँ पे आप देखेंगे मेरा यू WhatsApp इस्टॉल है मैं इसको क्लिक करके कर लाता हूँ open open करने के वद आपको करना क्या है आपको उपर दिखाए दे रहा होंगे 3 dots आपको 3 dots पे क्लिक करना है और जाना है आपको यू settings पे यू settings पे जाने के वद आपको नीचे सब से दिखेगा Upgrade U आप Upgrade U पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो अगर आपके version के लिए कोई भी update available होगा तो यहाँ पे show करता है आपको उससे पहले एक काम करना है आपको काम क्या करना है आपको जाना है universal settings पे आपको universal settings पे जाने काथ आपको scroll करना और नीचे आप देखेंगे हैं आपको दो option दिखाए दे रहे होगे पहला option है auto update new version via wifi and auto update new version via 4G आपको इन दोनों को ही enable करके रखना है इससे होगा क्या जैसे आप enable करके रखेंगे तो automatically जैसे ही कोई नया security पहचाएगा आपका application अपने मन से update हो जाएगा इसके बदा आप बाहर आ जाएए बाहर आने के बाद फिर से same process आपको करना है क्लिक करना है और आपको downloads पे क्लिक करना है जैसे आप downloads पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे नीचे लिखाए दे रहा होगा आपको यह डाष्ट चाहे तो यहां से करें आतरा तरौह दूसरा तरह ही होता है कि अप चेक यहां से कर ले इसके आप फालू यू प जाने का बाद हथ Алवे यहां से जाना है वेबसाइट कर सकते हैं आपको जी भी डाउनलोड नहीं करना आपको डाउनलोड करना है यह वाट्सप तो आप यहां से स्क्रॉल करके आप नीचे जा सकते हैं यहां से नीचे अगर आप जाएंगे तो यहां पर आपको दिखाया रहा होगा यहां पर मैं करता गया हो मैं डाउनलोड पर क्लिक करूंगा और जैसे यहां से मैं क्लोस पर क्लिक करूंगा तो क्या होगा हमारा अप्लिकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा आप देखेंगे यहां पर डाउनलोडिंग आपको दिखाय दे रही है यह अप्लिकेश Downloading खत्म हो चुके है, आपको इसी पे click करना है, click करके आपको install कर देना है जैसे आप install करेंगे तो यह application आपका उसी application को update कर देगा आपको याद होगा इससे पहले जो हमने application use किया था, वो था 16.90.0 और अभी इस application को मैं download कर चुका हूँ, download करके मैं इसको installation पर लगा रहा हूँ अगर अब चाहे तो मैं आपको इसका link दे दूँगा, link मैं आपको Google Drive को देता हूँ चुकि Google Drive से क्या रहता है कि data safe रहता है कई बार हम किसी ऐसे website को विजट करते हैं जहां पर कुछ गलत content पड़ा होता है तो उसके सहायता से हमारे mobile phone में virus आ जाते है इसलिए मैं आपको Google Drive का link देता हूँ ताकि कज़दा risk ना है फिर भी वैसे इन applications को यूज़ करना इतना safe भी नहीं है हाला कि हम यह कुछ वैसे ही है कि हम गुटका खाते है उसमें लिखा होता है tobacco causes cancer पर इसका मतलब पक्का नहीं कि cancer हो गया ही होगा लेकिन फिर भी warning तो ही ही है अब हम यहाँ पर यह WhatsApp को कर लेते हैं उपन करेंगे तो क्या होगा पहले आपको याद है कि आप यूज़ कर रहे थे वह था 16.90 अब यहाँ पर आप देख लिजिए हाँ पर दिखाया रहा है 16.00.1 अब यहाँ पर आप click करना चाहें तो आप about पर जाकर आप license वगरा चेक कर सकते हैं तो I hope आपको समझ आया होगा अब इसके features की बात करेंगे क्या क्या changes आया हैं तो उस पर मैं accepted video बना के आपको अलग से बताऊंगा आज की इस video में जस्ट मैंने आपको बतायागा अगर आपको update करना हो तो कैसे करेंगे आज के लिए इतना ही जल मिलते हैं तब तक अपना ख्याल लखिए बाई बाई and take care